वैदिक ज्योतिष के अनुसार ज्योतिषीय राशि चक्र में कन्या राशि छठे स्थान पर होती है और इसका स्वामित्व बुध ग्रह को प्राप्त होता है। कन्या राशि में जन्मे जातक बुद्धिमत्ता और तार्किक क्षमता के अधिकारी होते हैं। इनका मन तेज होता है और वे अपने कार्यों में समर्पित रहते हैं। व्यापार में ये लोग उत्तम प्रदर्शन करते हैं और उनमें मल्टीटास्किंग की क्षमता होती है। अक्टूबर मासिक राशिफल 2023 के अनुसार इस महीने कन्या राशि के जातकों को सफलता प्राप्त करने के लिए कठिन परिश्रम करने की आवश्यकता होगी, क्योंकि शनि देव पांचवें और छठे भाव के स्वामी के रूप में छठे भाव में विराजमान है। 3 अक्टूबर 2023 को तीसरे और आठवें भाव के स्वामी मंगल दूसरे भाव में प्रवेश करेंगे। राहु केतु दूसरे और आठवें भाव में होंगे। छठे भाव में वक्री अवस्था में शनि की उपस्थिति के कारण करियर में आपको लगातार प्रयासरत रहना होगा, क्योंकि आप अपने कार्यों में पिछड़ सकते हैं। आठवें भाव में बृहस्पति राहु स्थित होने की वजह से आपको अपने आर्थिक जीवन और स्वास्थ्य के प्रति सचेत रहने की आवश्यकता होगी। ऐसी स्थिति में यदि आप कुछ नया आजमाने की योजना बना रहे हैं तो फिलहाल के लिए अपनी योजना स्थगित कर दे, क्योंकि ग्रहों की स्थिति अनुकूल नहीं है। कुल मिलाकर देखा जाए तो करियर में आपको सकारात्मक परिणाम देखने को मिल सकते हैं। इस महीने नौवें भाव में बृहस्पति की स्थिति आपका झुकाव आध्यात्मिकता की ओर बढ़ा सकती है। इसके अलावा विरासत के माध्यम से आर्थिक लाभ होने के योग बनेंगे। 18 अक्टूबर 2023 से सूर्य देव अपनी नीच राशि में दूसरे भाव में स्थित होंगे, जिसके प्रभाव स्वरूप पारिवारिक जीवन में परेशानियां आ सकती हैं। आइए विस्तारपूर्वक जानते हैं कि अक्टूबर का यह महीना आपके जीवन के विभिन्न पहलुओं के लिए कैसा रहने वाला है और आपको किस-किस प्रकार के बदलावों का सामना करना हो सकता है। करियर करियर में प्रगति के लिए इस महीने अधिक प्रयास करने की आवश्यकता हो सकती है, खासकर जब शनि छठे भाव में वक्री होते हैं। काम के संबंध में सख्ती बनाए रखने का समय हो सकता है और आपको कर्मचारियों और सहयोगियों के साथ सही संबंध बनाने का प्रयास करना हो सकता है। वित्त आर्थिक दृष्टि से इस महीने धन की प्राप्ति के योग हैं, खासकर विरासत के माध्यम से। आपको संयमित खर्च करने और निवेश करने के योग्य तरीके से अपने वित्त का प्रबंध करने की आवश्यकता है। परिवार पारिवारिक मामलों में इस महीने कुछ परेशानियां हो सकती हैं, खासकर जब सूर्य दूसरे भाव में नीच राशि में होते हैं। आपको परिवार के सदस्यों के साथ समझदारी से बात करने और संबंधों को सुधारने का प्रयास करना हो सकता है। स्वास्थ्य आपके स्वास्थ्य को लेकर आपको सतर्क रहने की आवश्यकता है, खासकर जब राहु केतु आठवें भाव में होते हैं।
नियमित व्यायाम और सही आहार पर ध्यान देने से आप अच्छे स्वास्थ्य को बनाए रख सकते हैं। व्यक्तिगत जीवन, आपके व्यक्तिगत जीवन में आध्यात्मिक दिशा का विकास हो सकता है, खासकर नौवें भाव में बृहस्पति की स्थिति के चलते। इस महीने आप अपने आत्मा की खोज में जुट सकते हैं और ध्यान और मेधा के माध्यम से मानसिक शांति प्राप्त कर सकते हैं।